Know your food series के आज के इस एपिसोड में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज मैंने लिया है नींबू को। और नींबू लगभग हर घरों में, ज़्यादातर घरों में रोज़ाना इस्तेमाल किया जाता है। और जिन घरों में इस्तेमाल नहीं होता है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप यकीन मानिए कि आप रेगुलर नींबू का इस्तेमाल करने लगेंगे, उसको रेगुलर खाने लगेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि आप इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विपिन और आप देख रहे हैं लिमिटलेस लर्निंग चैनल की एक सीरीज जिसका नाम है Know your food. और आज के इस एपिसोड में मैंने लिया है नींबू को और आज हम नींबू के बारे में कंप्लीट सब कुछ जानेंगे, उसके बारे में कि वो उसका न्यूट्रिशन क्या क्या है, उसमें क्या क्या न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, ए टू जेड उसमें सब कुछ बात करेंगे और ये जानेंगे कि उसको अगर रेगुलर आप खाते हैं तो आप कौन-कौन सी बीमारियों से दूर रहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सबसे पहले इसके न्यूट्रिशन के बारे में। तो सबसे पहले इसमें सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो इसमें Vitamin c, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इसमें Vitamin c सबसे ज़्यादा मात्रा में मिलता है और इतना Vitamin c मिलता है कि लगभग अगर आप एक नींबू खाते हैं तो आपको दिन भर का 50% Vitamin c आपको मिल जाता है। और डोज की बात करें कि Vitamin c कितना होता है तो लगभग एक एडल्ट मेल को लगभग 90 एम जी के लगभग Vitamin c चाहिए और अगर कोई एडल्ट फीमेल है तो उसको लगभग 75 एम जी के लगभग Vitamin c ज़रूरत होती है। Vitamin c के बाद हम लोग बात कर लेते हैं इसके दूसरे कंपोनेंट की, वो है Flavonoids. और Flavonoids एक एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि बहुत ही कमाल के एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। और यकीन मानिए कि जो ये Flavonoids होते हैं ये हमारे बॉडी को बहुत सारी बीमारियों से दूर रखते हैं, जैसा कि मैं आगे बात करूंगा अभी। तो ये Flavonoids क्या करते हैं, हमारे बॉडी में जो फ्री रेडिकल्स बनते हैं उनको ख़त्म करते हैं, फ्री रेडिकल्स को, क्योंकि फ्री रेडिकल्स हमारे सेल्स को ऑक्सीडेटिव डैमेज करते हैं हमारी सेल्स में। तो ये ऑक्सीडेटिव डैमेज क्या होता है, ये फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं, फ्री रेडिकल्स जैसा कि मैंने बहुत बार बताया कि फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं, एक कुछ ऐसे ये मान लीजिए टॉक्सिन्स होते हैं जो हमारी सेल्स को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये Flavonoids इन टॉक्सिन्स को, इन फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करते हैं, जिससे कि हमारी सेल सुरक्षित रहती है, हमारी सेल्स डैमेज नहीं होती और जब एक एक सेल हेल्दी रहेगी तो हमारी पूरी बॉडी हेल्दी रहती है। तो नींबू में लगभग दो ही कंपोनेंट होते हैं जो बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलते हैं और जिससे हमारी सेहत पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप रेगुलर नींबू का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी सेहत पर क्या फ़र्क पड़ता है। तो इस पर सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि ये अगर आप रेगुलर नींबू का इस्तेमाल करते हैं, इसको खाते हैं, तो ये मान लीजिए कि आपका जो इस्केमिक स्ट्रोक होता है उसके चांसेस को लगभग 19% तक कम कर देता है। और ये एक स्टडी हुई थी अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन, जो कि एक प्रेस्टिजियस एसोसिएशन है, तो उसने एक स्टडी की थी, उसमें उन्होंने ये बताया था कि जो महिलाओं में इस्केमिक स्ट्रोक का जो ख़तरा होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। तो अगर कोई भी व्यक्ति अगर नींबू का इस्तेमाल करता है या फिर कोई भी सिट्रस फ्रूट खाता है तो उसमें मौजूद Vitamin c और Flavonoids की वजह से उसको इस्केमिक स्ट्रोक का खतरा बहुत ही कम हो जाता है, या फिर उन्होंने बताया था अपनी स्टडी में कि 19 परसेंट तक कम हो जाता है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि इस्केमिक स्ट्रोक क्या होता है। तो मैं आपको मैं बहुत सरल भाषा में अगर बताऊं तो कभी-कभी क्या होता है कि ब्रेन में जहाँ पे ब्लड फ्लो करता है, ब्लड वेसल्स में जहाँ हमारा ब्लड बहता है, वहाँ पे कुछ क्लॉट बन जाता है, कुछ थक्का बन जाता है, जिससे क्या होता है उसमें जहाँ ब्लड फ्लो कर रहा होता है तो ब्लड फ्लो करना बंद कर देता है, वो वहाँ पे ब्लड फ्लो बंद हो जाता है। तो उससे क्या होता है, आगे ब्लड नहीं जा पाता है और जिस पार्ट में वो ब्लड जा रहा था तो वहाँ पे न्यूट्रिशन भी नहीं पहुँच पाता, मतलब ऑक्सीजन भी नहीं पहुँच पाती है ब्लड के माध्यम से, और उसमें जो न्यूट्रिएंट्स जो भी चाहिए उसको बॉडी के पार्ट्स को काम करने के लिए तो वो भी नहीं पहुँच पाता। इस प्रकार से ब्लड के ना पहुँचने से वो बॉडी का पार्ट डैमेज हो जाता है और डैमेज होने से बहुत सारे जो हमारे बॉडी के पार्ट्स जो हैं, अगर ब्रेन डैमेज होता है कोई पार्ट तो उसका जो बॉडी का पार्ट वो ब्रेन कंट्रोल कर रहा होता है वो पा, वो पार्ट ढंग से काम नहीं करते हैं, तो इसी को हम स्ट्रोक बोलते हैं। फिर इसका दूसरा फ़ायदा ये होता है कि ये हमारे ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखता है। और ये एक जापान में स्टडी हुई थी, वहाँ पे कुछ महिलाओं में स्टडी की गई थी, तो उसमें ये पाया गया था कि अगर आप सिट्रस फ्रूट या फिर नींबू का इस्तेमाल रोज़ करते हैं तो ये मान लीजिए कि आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। और ये ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने के लिए इसमें दो तीन चीज़ें पाई जाती हैं कि जैसा कि मैंने बताया कि इसमें Vitamin c और Flavonoids के साथ साथ पोटेशियम भी बहुत ही अच्छी मात्रा में मिलता है। तो अगर रेगुलर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो पोटेशियम भी हमारी बॉडी में बहुत अच्छी मात्रा में जाता है, जो कि हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। इसके अलावा अगर आप नींबू का इस्तेमाल रोज़ाना करते हैं तो ये मान लीजिए कि ये हमारे बॉडी को कैंसर से भी बचाता है, कैंसर के खतरे को कम करता है। इसके अलावा हेल्दी स्किन और बेटर कॉम्प्लेक्शन के लिए भी ये नींबू बहुत ही अच्छा, बहुत ज़्यादा कारगर है, क्योंकि इससे हमारी जो झुर्रियाँ हैं वो कम पड़ती हैं। साथ ही साथ जो पॉल्यूशन और सनलाइट की वजह से जो स्किन में डैमेज होते हैं उसका भी रिपेयर बहुत ही फास्ट हो जाता है। और Vitamin c लेने से हमारे जो अस्थमैटिक अटैक होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। साथ ही साथ मैं बात कर रहा था कि इससे जो है इम्यूनिटी अच्छी होती है, इम्यूनिटी बूस्ट होती है, जिससे कि अगर आप बार बार बीमार पड़ते हैं, आपको कोल्ड और फ्लू की समस्या बार बार रहती है, तो आप जो है और उसमें भी काफ़ी कमी आती है। आपको बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन जो होते हैं उनमें इन्फेक्शन में भी बहुत ज़्यादा कमी आती हो। इससे हमारा आयरन का एब्जॉर्प्शन बढ़ता है। जैसे कि अगर आप कोई भी ग्रीन वेजिटेबल्स लेते हैं या फिर अगर जैसे आप सैलड वगैरह लेते हैं, अगर उसमें आप Vitamin c डालते हैं या फिर नींबू डालते हैं तो उसमें मौजूद जो आयरन है उसका एब्जॉर्प्शन बहुत ही अच्छे से हो पाता है अगर आप इसको रेगुलर लेते हैं। इसके अलावा इससे हमारा वेट भी कम होता है, लेकिन कोई ऐसा साइंटिफिक एविडेंस नहीं है, लेकिन इसको माना जाता है कि इसको अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपको वेट भी मैनेज रहता है। फिर इसके बाद ये नींबू हमें किडनी स्टोन से भी बचाता है, क्योंकि जब भी आप नींबू लेते हैं, नींबू पानी पीते हैं या किसी भी तरीके से लेते हैं तो ये एक एल्कलाइजर की तरीके से काम करता है, जिससे हमारा जो यूरिन का पीएच होता है वो बढ़ता है, या फिर कह दीजिए कि जो पीएच जो होता है बढ़ने से वहाँ पर एक जो स्टोन्स फॉर्मेशन का जो एक इन्वायरमेंट होता है वो नहीं रहता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे वहाँ पे स्टोन्स नहीं बन पाते हैं।
उसके बाद एक बात आप।
आपको और समझनी पड़ेगी कि जैसा कि मैंने बताया कि 75 मिलीग्राम और 90 मिलीग्राम जो मैंने डोज बताई, 75 ग्राम महिलाओं में और जो 90 मिलीग्राम जो पुरुषों में जो इसकी डोज है Vitamin c की, वो एक नॉर्मल डोज है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति स्मोकिंग करता है स्मोकिंग करता है तो ये मान लीजिए कि उसको डेली डोज पैंतीस मिलीग्राम के लगभग बढ़ानी पड़ेगी, मतलब कि जितनी आप नॉर्मल डोज है उससे पैंतीस मिलीग्राम आपको ज़्यादा लेना पड़ेगा। तो आप ये कह सकते हैं कि स्मोकिंग का जो खतरा है वो आप काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। और यही चीज़ एल्कोहल लेने वालों के लिए भी हो सकता है कि जो लोग एल्कोहल ज़्यादा लेते हैं उनको Vitamin c भी ज़्यादा लेना चाहिए, उनको नींबू का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, और अगर किसी को लगता है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहिए तो उसके साथ शेयर भी करें, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए फूड आइटम के साथ, तब तक अपनी और अपनों की सेहत का खूब ख्याल रखिए। धन्यवाद दोस्तों।